हेलो फ्रेंज चलिए मैं आपको फिर से कौन नए जान का डॉर्मेट बताने वाली हूँ जिसके लिए मैंने यहाँ पे दो कलर की बूल ली है यह रिखी इस तरह की और यहाँ पे मैंने 9 नंबर शलाई ली हुई है इसी से मैं आपको बहुत ही प्यारा सा डॉर्मेट बनाना बताऊंगी जो बनाने में बिल्कुल एजी है आप इसे डॉर्मेट की जगे यूज कर सकते हैं या पूजा आसन की तरह किसी भी तरह से यूज कर सकते हैं और आप इ बिलू कलर से फंदे डालेंगे और इस तरह से हम सिंपल तरीके से ही फंदे को डालेंगे इस तरह से यह देखी तीन चार पांच छे इसी तरह से मैं फंदे डालके यहां पर कंप्लिट करती हूं चौदा फंदे मुझे डाल लेने है चौदा फंदे से मैं आपको बता रही हूं इसको चलिए चौदा फंदे डालके कंप्लिट करते हैं तो देखे मैंने यहां पर 14 फंदा डाल लिया है और देखे इस तरह की कुछ हम पत्ति बनाएंगे यह देखित एक मैंने एक बनाकर आइंगे और यह बनाना बिल्कुल एजी है बिगनर्स भी आराम से इसको इजी तरीके से बना सकते हैं यह रिखे दो तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्या आरा, बारा, तेरा तेरा फंदा मैंने बुल दिया है और लास्ट का मैंने एक फंदा अपना यही पर छोड़ दिया है एक एक फंदा छोड़ते हुए इसको हम यहाँ पर कम्प्लीट करेंगे उल्टी शलाई में कुछ नहीं करना है उल्टी शलाई को पूरा उल्टा बनाएंगे एक साइड से फंदे को बनाएंगे और एक साइड से हम सिलिप करेंगे यह रेखिए इस तरह से तीन चार पांच छैर साथ आठ नो दस ग्यारा बारा दूसरा फंदा भी छोड़ दिया है एक एक फंदा छोड़ते हुए हम इसको पत्ति को कंप्लेट करेंगे तो आईए इसको ऐसे ही एक एक फंदा छोड़ते हुए कंप्लेट करते हैं उल्टी शाइड में कुछ नहीं करना है उल्टी शलाई को पूरा उल्टा बनाना है और प्लीज आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेश करें ताकि आपके पास हमारी वीडियो को नर्टिपिकिशन सबसे पहले पोस्ट सके तो ऐसे ही हम हर बार एक एक फंदा छोड़ते भी इसको बन तो आईए करते हैं इसको ऐसे ही तो देखिए फ्रेंज यहां पर अभी तीन फंदा बाकी छोड़ना है सबी को यहीं दिखिए मैंने एक एक फंदा छोड़ लिया है यहीं से पलट जाएंगे चोड़े फंदे मैंने डाले विये हैं सबी को एक एक करके हमने छोड़ देना है यहीं दिखिए यहां पर मैंने एक एक फंदा सबी को छोड़ दिया है और यह दिखिए एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा बारे सलाईएं मैंने बना लिए हैं यानि कि मैंने तेरमा फंदा अपना ऐसे ही सलाई में रहने दिया है अब इसको हम इस तरह से उतारते विए सबी फंदों को बना लेंगे जो छोड़े विए फंदे हैं सबी को हम बुर रहे हैं ये देखिए दो, चार, छे, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चोड़ा तो सबी को बना लिया है और यहाँ पे ये एक पती मेरी बनके कम्प्रेट हो चुकी है अब फिर से हम उल्टी सलाई को बना लेते हैं बहुत ही सिंपल सा है गाईच, बनने के बाद यह बहुत ही खुबसुरत लगेगा तो फिर से मैं ऐसे ही अपना एक एक उल्टी सलाई को हम बना लियें फिर से मैं अपना ऐसे ही फंदे को एक एक करके छोड़े लोगे ये रेखिए दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा फिर से एक फंदा छोड़ दिया है अब यहाँ पर दूसरी पत्ती के लिए हम फिर से एक एक फंदा छोड़ लेते हैं उसके बाद आपको फिर दिखाते हैं तो देखिए मैंने फिर से अपना एक एक फंदा छोड़ लिया है जैसे यहाँ पर छोड़ा था छोड़ने के बाद ये देखिया सभी फंदों को बनाएंगे इस तरह से सभी फंदों को बना लेंगे ऐसे ये देखिये तो दो पत्ती मैंने यहाँ पर बना लिए यहाँ से सुरूवात की थी तो यहाँ पर एक एक फंदा छोड़ते हुए एक यहाँ से बन गई और एक यहाँ तक तो यह दो पत्ती हमारी बन के complete है अब देखिये यहाँ पर क्या करेंगे हम यहां से अपना yellow color इसमें add करेंगे बहुत simple सा है guys बनने के बाद बहुत ही खुब्सूरत लगेगा अगर आपने चैनल को subscribe नहीं क्या है तो चैनल को subscribe करें यह देखिए दो इस तरह से यह देखिए अब हमने क्या करना है एक सलाई हम ऐसे ही बनाएंगे दो-दो सलाई आपर डालेंगे और एक सलाई पर हम दोनों साइड से यह देखिए इस तरह से फंदे को दो का एक करेंगे यह देखिए इस तरह से एक फंदा घटा दिया अब दूसरी साइड भी ऐसे ही हम दो का एक कर देंगे गे देखिए और यहीं से पलट जाएंगे उल्टी सलाई में पुछने करना है उल्टी सलाई को ऐसे ही बनाएंगे एक दो तीन चार पांच 6 7 8 9 10 11 12 अब यह देखिए इस सलाई पे हमने कोई फंदा नहीं घटाना है क्योंकि एक ही सलाई पे हम जब अपना कलर चेंज करेंगे तब ही हमने एक एक फंदा दोनों साइट से घटा देना है तो एक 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 फंदा हम घटा चुके हैं यानि की दो फंदे और यहां पे दो सलाईया मैंने बना ली हैं अब अपना यहीं से ब्लू कलर आड़ करेंगे इसमें यह देखिए 12 फंदों में मैंने अपना ब्लू कलर आड़ कर दिया है अब यह देखिए अब दोनों साइट से एक एक फंदा हम घटाएंगे 2 3 4 5 6 7 8 9 यह देखिए यहां पे भी हम दो का एक कर देंगे यानि कि मैंने 10 फंदा अपना बना लिया तो आईए इसको भी ऐसे ही बनाते हुए कंप्लीट करेंगे इसमें भी हमने कुछ नहीं करना है दोनों साइट से एक एक फंदा घटाते हुए इसको बनाते हुए जाएंगे हम और लास्ट में हमारा एक फंदा रह जाएगा सभी फंदों को ऐसे ही घटाते हुए कंप्लीट करते है तो देखे फ्रेंस यहाँ पर हम दोनों साइट से फंदे को और देखे किनारी हमारी ऐसे ही बन रही है यहाँ पर दोनों साइट से हमने फंदे को घटाते हुए यहाँ पर एक फंदा हमारा रह गया है इसको हमने बन कर दिया है इस तरह से हमारी यह पत्ती बनके complete हो चुकी है यह देखी इसी तरह की हम अपनी तीन हम यहां की जगे इसमें यहां पे तीन yellow से बनाएंगे और तीन हमने ऐसे ही blue से बनानी है तो यहां पे छे पत्तियां बनाके complete कर लेते हैं आपको जो भी color पसंद है आप उसको use कर सकते हैं तो आईए मैं 6 पत्ति बनाके complete करती हूँ तो देखी मैंने 6 पत्तियां अपनी बना ली है दो इस तरह से तीन चार यह देखी इस तरह से बनाई है यह मैंने बनाने का तरीका सहेम है जैसे मैंने आपको blue बताई है वैसे ही हमने यह वाली बना ली है चार पाँच और यह 6 अब इनको हम कैस तरह से जोड़के इनकी हम सिलाई करेंगे वो मैं आपको बताती हूँ तो देखी तीनों पत्तियों को छैों पत्तियों को हमने इस तरीके से रखना है यह देखिए इनको हम ऐसे रखेंगे और जब हम सिलाई करेंगे तो इसको हम ऐसे इस तरह से सिलाई करेंगे यहां से हमने जोड़ना है यहां तक नहीं जोड़ना है और यहां से हम ऐसे जोड़ेंगे तो देखीए यह देखिए इस तरीके से यह देखिए बहुत ही सिंपल सा है गाईज अब कोई भी धागा लेके आप यहां पर सबी पत्यों को उल्टा करते हुए सिलाई कर सकते हैं यहां पर तीन मैंने यलो की बनाई है और तीन ही मैंने बिलू से बनाई है तो यहां पर बीच वाला हमारा राउंड बहुत ही अच्छे से बन चुका है अब जब हम सिलाई करेंगे तो इसको हम थोड़ा साहल का सा कीशते हुए यहां तक इसमें जोड़ेंगे ऐसे और दूसरी पत्ती को ऐसे फिर तीसरी को भी ऐसे तो यह हमारा इस तरह से सिलाई में आ जाएगा तो चलिए मैं एक बार आपको सिलके बताती हूँ